सब्सक्राइब कर सकती है ठीके किसी को जो कि आपका सब्सक्राइब कर सकती है और आप्छाइब कर सकती है किसी ब regulation को कि तूं इंपावर एनी साच अफिज़ तू साब्रिणी तू हम है ठीक है कि वो आप डिस्टेग जज़ को भी कह सकती है कि जी वो अपने पावर मतलब जो केसेस उनके सब्रिणीर के पास चल रहे हैं ठीक है सिवल जज़ के पास चल रहे हैं उसको ट्रांसफर करें किसी दू सबस्क्राइब करते हैं यहां पर है नीचे भी लिखा याँ को और इंपावर करते हैं आपको कर सकते हैं दूसरा वह करता है दिस्टिक जाज आर शैशन जाज इन राइटिंग technology hero तो मतलब, जो है, के sorcery के पास केस चरा रहा है उसको transfer भी सकता है उसको सुन भी सकता है फूर खीक है उसको सुन भी सकता है देखे यह मैं फिर बता रहा था इससे पहले यह फोड़े नहीं था तो केस चलते थे आपके सैशन जाजी के पास ठीक है कहाँ पर चलते थे सैशन जाजी के पास डिस्टिक जाजी के पास यह गार्डिन के केस चलते थे अब कहाँ पर चलते हैं अब चलते हैं आपके family code के पास मतलब civil judges के पास चलते हैं कहां पर civil judges के पास चलते हैं चालें जी आगे जी आपका six six आपका ये वो British वला था वो खतम हो गया आगे आ जाता है आपका seven seven के जी where the court is satisfied that it is for the welfare of minor that order should be made to appoint guardian for his property or both ठीक है जब court समझती है कि किसी person को guardian appoint करना चाहिए तो वो guardian appoint का देती है है अपने किसी माइनर का ठीक है माइनर का guardian पॉइंट का देती है ठीक है वो मेरा एक क्लाइंट था उसकी मिसेज घर छोड़के चली के थी वो उसके तीन बच्चे थे तो वो मैंने section seven की application दी थी इसी section seven के इसको आप stay भी के लेते हैं सी section seven का ठीक है stay आडल लेते हैं कि आप के वो आपके से वो बच्चे restrain ना करें बच्चे आपसे restrain ना करें ये कोई दूसरे मतलब हम मैंने भी stay लिया था कि जी अब बच्चे चुके मेरे पास हैं तो वो जो इनकी बीवी है वो या उनके बीवी के खलाब तो stay नहीं देते बीवी के जो भाई होते हैं ठीक है कोई और ना ले जाए तो इसके ताहर स्टे भी लेते हैं उसके बाद इसी के ताहर पादर evidence करवा के बच्चों की custody भी आपको मतलब guardian भी आप बन जाते हैं ठीक हो गया अगर बच्चे हों दूसरी पार्टी के पास फिर हम section 12 और 25 का देते हैं 25 की application जब बच्चे अपने पा कोड़ जब आपका माइनर के लिए किसी परसन को पॉइंट कर सकती है उसका अप्लिक उसका वो करने के लिए उसकी वो पासन या प्रापर्टी का या दोनों का वो पॉइंट करने के लिए करने के लिए कोड रख सकती है मैंने का आपको शेर किया है वो देखें तो आपको थोड़ी समझ आ जाएगी कि यह section 7 का रहे मैं आपको दिखाता भी हूं ठीक है कहता है आगे कहता है डिक्लियर एनी परसन फास फार सच कोड और सच गार्डियन एंड कोड में में कार्डर अकार्डिंडी आगे कहता है एन आडर अडर अडिस सेक्ट शेल इंप्लाइदी रिमूवाल आफ गार्डियन हुएज नाट अपॉंटड़ भाई वैई विल ठीक है जो इस एक्ट के तईट आप कोर्ड अडर करती है इस सेक्शन के तहत बतल्सक्राइद इस सेक्शन सेवन के तएद कोडियन को गार्डियन मıकरणatted यह ठीक है सेक्शन सेभन डहा है थो यह क्या क्या कहता है जो ऐसा पसंद जो वह उसका रिमूबल हो जाता है या कोई दूसरे इंस्टुमेंट के तरह नहीं हुआ उसको रिमूबल समझा जाता है ठीक है अगर आपका पहले विल से है उसको एफेक्ट नहीं करेगा यह सेक्शन सामन का अडर या कुई इंस्टुमेंट के साथ है उसको एफेक्ट नहीं करेगा या कोई कोड का है ठीक है तो उसको एफेक्ट नहीं करेगा उसके इलावा जो भी गार्डियन अपॉइंट किया गया है जो आपको खुद पर्जूम कर लेते हैं ठीक है जो आपको खुद पर्जूम करते हैं जिसको क और एक होता है डी जुडे guardian ठीक है ये कौन होता है ये होता है ये होता है ये होता है आपका ये वो पसंद होता है who presume himself presume himself as guardian of minor guardian of minor ठीक है और ये chas अप्वोंट्टट बाइव अप्वंट भाई नो अब यहां पर कहता है याजोdipped तिया उसको जोटियों प्रश्ममि क options नोशक्त नोशक्ति क्राटियों आपका आप्यों और होता है वह आपका hanging तो डीफेक्टो गार्डियन है उसको एफेक्ट करेगा बीजुड़े को नहीं करेगा या जो कोई विल के तहथ कोई टेस्टमिनी के साथ कोई इंस्टूमेंट के साथ हुआ है उसको एफेक्ट नहीं करेगा आगे करता है विल इंस्टूमेंट और अपॉइंट बाई कोड अ एनादर परसंट टूबी गार्डियन इन हिस्टिड शेल नाड मेड अंटिल पावर अफ गार्डियन और फॉर सेड हैज सीज्ड अंडर दिस एक ठीक है कहता है कि आपका जब परसंट अपॉइंट होता है किसी विल की तैथ या किसी इंस्टूमेंट के साथ या कोई अंटिल पावर सीज्ड मतलब जो अगर ये कोई विल के तैथ इंस्टूमेंट के तैथ या कोई कोड की तैथ कोई अपॉइंट है तो नया गार्डियन उस वक्त तक नहीं बनाया जाएगा जब तक वो पहले वाला जो गार्डियन है उसकी पावर सीज्ड ना हो जाएं इस जब गाडियन मर जाता है फिर सीज हो जाती है या 49 है उसको जठीज हो जया जटा है तावसी 25 ыसको सीज्ड गया जड़ जाता है जब वह ऑकट इस टीभा दे ना उसको उसठीज कर दे जाए एश चीज्ड कर देगा लांए न्टियूशन में और तो यह बतारा है आपका यह आपका बता रहा है कि जी जब नया गार्डिन अपॉइंट करेंगे ठीक है रख बेल के लावा तो उसके लावा को यह पॉइंट किया जाएगा तो उस वागत तक वो नहीं अपॉइंट किया जाएगा जब तक वो पहले जो विल वाला इंस्टुमेंट वाला य कि यह आपका सैच्षिंट सेवन का है ठीक जफा सैच्षिंट तेरा गार्डियन तू वार्ड एक्ट वह आपका यह के रूगर फाद इप्टेशन और उस पर यह का गया कि अलांग विदी इप्टेशन आप्लिकेशन फास्ट एई इस पाइल मार नेमली उम्मेहनी और भूमध एथिशाम और प्रेजन विफोर कोट यह यह हैं कि यह यह दो बच्चे ने जब आ रहे हैं ठीक है आपका और प्रेजन विफोर कोट फोटोग्राफ और मैनल अलारी उब्तेंड उन्दी मारजन आफ दी अडर शीद इस सब्सक्राइब को सुनती है तो इसको यह एफेक्ट नहीं करेगा ठीक हो गया यह है आपका सेक्शन सेमन का ठीक है वह स्टेंड किया जाता है कि दोस्ती पार्टी इसको सिन्याज ना करे जब तो कोट मैंटर डिसाइड नहीं करती ठीक हो गया आ गया जोता है आपका अडर सेक्शन एड करता है अडर अडर इस शलनार भी मेड अनलेस फार गोइंग प्रोवियंस आप पार गोइंग सेक्शन एक्सेप्ट ऑन्डी अप्लिकेशन आप परसन डिजार इस विफोर या क्लेमिंग टूभी गार्टिन आप्टी माइनर ठीक है अब कहता है कि कौन से परसन जो है गार्डियन का दावा मतलब गार्डियन बन सकते हैं या गार्डियन के लिए अप्लाई कर सकते हैं कौन से परसन से ठीक है कौन से परसन गार्डियन अप्लाई कर सकते हैं सबसे वह पहले कहता है परसन डिजार इंग फार ब कि रिश्टेदार मां बाप या भाई भेन कोई चाचा यह या उसके कोई फ्रेंड्स वगरा वो भी माइनर के अप्लाई कर सकते हैं उसके बाद या कॉलेक्टर कि यहां पर माइनर रहता है या जहां पर माइनर की प्रापर्टी करती है वहां के कोई कुलेक्टर भी आपका पॉइंट हो सकता है इस तरह बच्चा है आपका कोई भी फिरके से तो उसी फिरके से आपका कॉलेक्टर होना चाहिए साक्शिन नाइन बॉर्टन है आपका साक्शिन नाइन बताता है जुरिस्दिक्टर के कहां पर आप गार्डटर की एप्लिकेशन दे सकते हैं कहां दे सकते हैं क्याता है तिक का अफ्लिकेशन विद रिस्पेक्ट टू गार्टिन आफ दी परसन आफ माइनर बाड़ी ठीक है एट चाल भी मेड टू दी डिस्टिक जाज हैंग जुरिस्दिक्शन इन प्लेस विर माइनर अब बच्चा है स्पोज के लहोड में तो लहोड की कोड को जुरि सब्सक्राइब है तो लहोड की कोड को जुरिस्दिक्शन है तो लहोड की कोड को जुरिस्दिक्शन है ठीक है लोड की कोड को जुरिस्दिक्शन है इसी तरह आपका आजाता है इस एफ अप्लिकेशन इस फार इस एफ अप्लिकेशन विद रिस्पेक्ट तो गार्डियन चेप आफ प्रापर्टी आफ माइनर प्रापर्टी आफ माइनर मतलब बच्चों की जाइदाद किया तक ठीक है अब दो क्या कहता है दो कहता है कि अगर माइनर की प्रापर्टी है वो है आपका जादाद का ठीक है एक है जादाद का तो दो जगों पर हो सकता है कहां पर अगर वो मतलब जादाद का है ठीक है अगर माइनर लाहर में राय राय तो लाहर में भी हो सकता है और इसी तरह इफ प्रापर्टी इज इन लाहर देन इफ यहां पर आप कहलो कि जी इफ प्रापर्टी आफ प्रापर्टी आफ माइनर प्रापर्टी आफ माइनर इज आफ माइनर इस सिट्वेट इन लाहर सिच्चुएट इन लहोर दी कोर्ड अफ जुरिज्डिक्शन है ठापर ठीक है यह दो बता रहा है ठीक है एक इसी तरह आपका ठीक है यह उसकी ग्जम्पर रहे है कि अब प्रापर्टी कहा है ठीक है किस चीज़ का प्रापर्टी कहा है ठीक है रिलेशन टू प्रापर्टी तो कहां पर होगा जहां पर बच्चा रहा है वहां पर हो सकता है और जहां पर उसकी प्रापर्टी स्च्चुएट कर रही है वहां पर भी हो सकता है जहां पर बच्चा रहा है वहां पर हो सकता है ठीक ह सकता है थार्ड वन एक इंपोर्टन चीजा है कहता है इफ अप्लीकेशन विद रिस्पेक्ट टू गार्डेंशिप आफ प्रापर्टी आफ माइनर इस मेट टू डिस्ट्री कोड आदर देन दी हैव डैट हैवं जुरिजिदिक्शन एन अप्लेस वेर माइनर आप्लीकेशन दी गई है प्रापर्टी के हवाले से और मतलब आफ माइनर उस कोड में दी गई है जहां पे बच्चा रिजाइड नहीं करता अधर दैन दैट हैवं जुरिजिदिक्शन इन दी प्लेस वेर दी माइनर आड़नी डिकोट में रिटर्न दी अप्लीकेशन इफ इस पीन आप अप्लीकेशन वोट भी डिस्पोज आप जस्टली एंड क्नुमिनेंटली भाई एनी अदर डिस्टे कोड हैं जुरिजिक्शन ठीक हो गया सिंप्ली यह आपका वह है आपका वह सिपीशी का कौन सा है कि सिपीशी का कौन सा है आपका वह सेवन टैन सिपीशी आडर सैवन रूल टैन के जब आप एक केस फाइल करते हैं प्रापर्टी आपकी परिये लहुर केस फाइल का देते हैं मुलतान तो मुलतान की कोड कहेगी कि जी आप जाएं लहुर जाकर दावादार करें इदर आपकी जुरिजिक्शन नहीं बनेगी करें आपको किस जाएं कर देगीरिटान करें ऑदे चाहिंए को नोल सुhr समय ऑनकर साइब उसकी इसे टाब है किया है और आहां हाँ पॉन आए पॉर्टी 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 पंड्व पीप्वाइब करते हैं नहीं नहीं कि दो है नहीं कि आपका क्वेश्चन यह कि प्रापर्टी आपकी लहोड में कि मुल्टान में तो इस सिट्विशन में दावा कहां पर हमने दावा दार करना है प्रापर्टी का मतलब सूर आपने सक्सेशन लेनी है प्रापर्टी की तो उस सुरत में मारे पास वाज़ है कि जहां पर मज़ी फाल करते हैं जहां पर प्रापर्टी स्ट्टेट करती है या जहां पर माइनर रिजाइड कर रहा है माइनर रिजाइड जाइदाद की हाद तक हम मतलब करोना चाहते हैं तो जहां पर प्रापर्टे स्चेट करती है यह जहां पर बच्चे डिजाइड करते हैं दोनुं तरफ से में आपकी है वह हमारे पास आप्शन है अगर सिर्फ है ओनली फार परसन ठीक है गार्डियन छेप फार दी परपस ठीक है वार्डिय परपस आप माइनर परसन मसदास कि फहता है तो वहां पर करेंगे यह जहां पर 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 परपर टी利ड करती हैं यहीं कि बच्या मुलतान रह रहा है प्रापर्टी उसकी लहोर में भी पड़ी है तो हम जात की हद तक लहोर आ जाएं ठीक है जबके बच्चा मुलतान रह रहा है तो यह हम नहीं कर सकते सिंपल सा रूल है मैं आपको फिर बताता हूं कना केकर लई का शिका करेंगे यहां तो बच्चा रह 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 भी नाइन तो यहां आप कि किना अगर म मेड इन डिस्टेक वे आपका प्रापरटी जो है वह आपकी माइनर कि प्रापरटी की जो है तु कि अब 팔घी श्री तो कोड कह सकती है कि आप इसको वहां पर फाइल करें जैसर कोड की जुरिस्दिक्शन में ये करिमिनियंटली हो सकता है स्पोर्ज के बच्चे रहे हैं मुलतान में आप प्रापर्टी पेड़े न हाब में तो वो जा कर सकती है कि आप इसको जाके मुलतान फाइल करें G G section 9 तक किसी का कुए question हो तो आप पूसकता है वह नम आगे चलते हैं इस एक प्रक्राइब तक क्यों इसी को प्रक्राइब तो इस चले जाएब तन वाज आ रही है मेरी आपको इस चाहिए ठीक हो गया हाँ जी यह चुरी वो माटेरियल कापी होता है फिर बाद में मिलता है नहीं है चले मैं आपको यह शेयर करता हूँ यह आप एक फार्म है ठीक है वो फार्म मैं आपको शेयर करूँ वो फार्म देखें आप यह आपका सेक्षिंड टैन जो है न फार्म बार्ड वो कौन सा फार्म होता है जो हम अपलाई करते हैं यह तरह आपको फार्म आजएगा मिलेगा फार्म यह फार्म है ठीक है यह फार्म है कि स्कूँ आप जिदा जिन्स लिखी जाती है कि कहां पर वो मतलब वो एक तुसाहिल का नाम और उसका वो नाम जिन्स मजभ स्कूनत ठीक है नाम सिंस यह कहा है कि नेंब सेक्स रिलीजियन ठीक है बर्थ आर्टन रिजर्जिन्स आप माइनर यह वही चीज़ आ रही है कि नाम जिन्स मजभ तरीक दैश और रिजाइडिंग तो वो कह है फरीद नस्रीन दुखतर नवाब अली अली स्मान राबिया उमर हयात यह कौन है यह माइनर्स है ठीक है यह माइनर्स है तुद्वर वो कहता है फ्रीमिल इस मायरईड और नाॉट अब ही देखें ऐगर Bye ना स्यादी नाबालगा श्यादी आरत है ठीक है और वो तो उसके खावन के नाम ठीक्ohis चादी श्थड़ा रगत है तो उसके खावन क ses अञावन के नाम अगर हो तार्टमन क की वैलियो क्या है अप्राक्सी में तक्मीन आके जी कितनी वालियत क्या हमने बताया कि एक लाख बात्र हजार आठ सबस्ताइस रुपए उसके अकौन में पड़े हैं जो के एच्पियल ब्राँच है राइवेंड ब्राँच तो ये सारा कुछ सैक्शन टैन में बताया गया य अप्लिकेशन नोटेस किया जाते हैं ठीक है इफ कोट ऑटेसपाइड ये इस सफिशन ग्राउंग फार दी फ्रोसीडिंग एफ सैटेसफाइड जाववाज पार दी और प्रोसीडिंग अप्लिकेशन एट शैल फिक्स अडेफार हेरेंग एंड श्यल कास्टिश क्या करती ह है काज नोटेस आप अप्लिकेशन एंड डेट आफ फिक्स फार फिरेंग वह नोटेस करती है तूभी सब्ड इन माइना डर्यक्ट इन आपका सीपी सीपी सी में आपका सामन सर्फ करने का त्रीक कार्ड टोटली आडर फाइव में बताया गया है और फाइब में थीक है आपका आरटर फाइमें बताया गया है लो तो ऑडर्वाइमें आगया बताया आपका किसको नोटिस किया जाएंगे माइनर आफ पैर्न साब माइनर को या उस पसंड़ को जिसके करफ़े में कस्टडी है या उस person को जो के court कहती है कि जी इनको होना चाहिए या propose कर रहा है कि मुझे declare किया जाए ठीक है या आगे हो गयता है person to home in court opinion of court जिसको court मुनासर समझ देगी उसको notice फेज देगी ठीक हो गया उसको notice भेदेगी आगे आ जाता है interim custody ठीक है section बारा important है इसका मैंने अप इसको मैं आडर भी भेद दिया है जो के आप अगर देखें 2017 के पेपरित में 2017 civil judge के exam ठीक है वहाँ पे उन्होंने कहते है कि जी आप interim custody का आडर लिखें क्या चीज़ interim custody का आडर लिखें वह interim custody का आडर भी इसमें है जिसमें वह बाद में schedule चापका देते हैं यह interim custody का आडर है यह क्या है section बारा का आडर है यह इसमें यह आपका यह है ठीक है वह आपका आडर पास करते हैं यह इसमें ना फिर यह मीटिंग schedule इस चाप डूट ठीक है आपका वह करता है इस पादर रियल फादर माइनर वाइर इस डाट अफ़ इस चाप डूट यह आपका जो इन्टार इस चाप डूट रहता है मीटिंग शेडूल चाप अटका देते हैं और फिर issues फ्रेम का देते हैं आपका इंटाराम कस्टुडी का यह सैक्शन बारा इंटाराम कस्टुडी तो कि चलना जी आगे आपका इंटाराम कसी को करता है आपका और क्योंट कूर्ड मेराइक तूर्ण कूर्아इड परस्टॉ तैस Section झीर मेराइक, Сब्य अब्हरद मेराइक एंट ऍिर ऌादॉडे टरी विडिम AM धनिवर्शन हो het of know shall produce on him अब देखें custody होती है मा के पास ठीके कस बी होती है मा के पास तो हम application देते हैं आपका Straight June की ठीके यह अपके है あっ pesos 12 की यह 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 हम यह यह हम application देते हैं आपका session 12 और 25 की ठीके जिसमें हम कहते हैं कि जी हमें बच्चे दिये जाएं ये देखें सैक्शन 44 और 25 की बाप आकर कहता है कि मुझे मुझे दिये जाएं ठीक है बच्चे मुझे मुझे दिये जायं इंटारें कस्टडी बो आर्डर करती आप्लिकेशन दी वह आपका उस के साथ होती है कि जतनी दे तक केस डिसाइड नहीं होता उतनी दे तक कस्टडी हमें दी घाए इसको इंटरं कस्ट्डी कहते हैं साइक्षें byры and make order for the temporary custody and protection of the person or property of minor कि वो आपका temporary custody दे सकती है interim custody जसको कहते है वो court दे सकती है अगर किता है if minor is female who ought not be compelled to appear in public to be produced in the manner according to custody मतरब वो कहता है कि अगर एक माइनर है वो एक female lady है जो के court से मतरब बापड़ा है बाहर नहीं आती तो उसको उनके custom के according लिया जाएगा मतरब वो बेज़ जाएगा कि वो बच्चे ले कि आजए आगे करता है अगर वो पहाँ यह करता है एक फीमेल को उसके टेमपरेरी कस्टरी में उसके हस्मेंड के बास बेदिया जाए नहीं हाँ अगर वो पहले रह रही है या उसके बाप जादा चाहते हैं कि वो उसके साथ रहे तो फिर दे सकते हैं वरना नहीं वरना नहीं है टीक हो आगी आज आव का भी आव यह पर सण होंग भी और प्रोड़क्शन ऑप मयनर इस इंट्रेस्टेट जिसको कस्ट्री दी जाती है जिसको कस्ट्री दी जाती इन्ट्रस्टेट टू डिस्परस्ट अधर्वाईज कि इन तो डिस अद्रवाइज देन आ बाइडी डूज अफ ला इन पुजेशन आफ पापर्टी ठीक है जिस को कस्टरी डी जाती है ठीक है वह इसको साथ मिलागे पर ने तेन इस शहला थाइज अनि परसंट कॉम डी टैंपररी कस्टरी और प्रड़क्शन आफ माइनर इस बाप को इंटेरेमकस्टरी दे गई तो उसको फिर डिस्पस्टास किया सकता कि क्या जब तक उसको डिस्पस्टास इह किया जा कि लगा जए मम तक हम जन्द दुको सफ ला क्या हैं अधर वाइस दन ड्यू को सफला सम्राद आपका यह सेक्षिंड पच्चीस है ठीक है यह आपका में डिस्प्सेस में डिस्प्सेस अजए अंडर सैक्षिंड पच्चीस आप डिस एक्ट गार्डियन एंड वाड एक्ट अधर वाड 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 उसको यह इस एक्ट इसक्षिंड के ताद डिस्प्सेस कर सकते हैं वरना एक दफ़र जिसको कस्टीडी दी गई दुबारा उससे कस्टीडी नहीं लिजा सकते हैं और यह भी यह जहन में रखना है कि यह जो गार्डियन होता है यह फाद ही को लगता है कि यह बंदा जो है बच्चे के माइनर के